Hello friends, welcome to my YouTube channel Mission One Way, जिसमें हम लोग बात कर रहे थे B.Ed सेकेंड ईयर का। आज हम लोग इसमें क्रिएटिव एंड इंक्लूसिव स्कूल में बी मानसिक मंदित बालक mentalityretardedchildren पर बात करेंगे, ठीक है। और इसमें हम लोग देखेंगे कि मानसिक मंदित बालकों की पहचान कैसे की जाती है, इसका वर्गीकरण कैसे करना है, कारण क्या हो सकते हैं, मानसिक मंदितता के बच्चों की क्या समस्या है, मानसिक मंदितता की क्या रोकथाम हो सकती है, और अंत में हम लोग निष्कर्ष को देखेंगे। तो मानसिक मंदिता बालक एक समाज के समाज के लिए क्या है, एक कलंकित बालक है, क्योंकि इन बालकों को जो समाज एक क्या लगता है, एक एक दुष्परिणाम के रूप में देखते हैं। तो इन बालकों के प्रति जो है एक अच्छे शिक्षा प्राप्त करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मानसिक मंदित बालकों के बारे में आज हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो इसकी रूपरेखा में देखेंगे प्रस्तावना। इसकी रूपरेखा में क्या देखेंगे, प्रस्तावना देखते हैं, मानसिक मंदिता का अर्थ एवं परिभाषा, मानसिक मंदित बालकों की पहचान, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मानसिक मंदित बालकों के लिए शैक्षिक प्रवधान, शैक्षिक प्रवधान, मानसिक मंदित का वर्गीकरण, मानसिक मंदिता के कारण, मानसिक मंदिता बच्चों की समस्याएं, ठीक है, मानसिक मंदिता की रोकथाम के उपाय, और अंत में हम लोग देखेंगे निष्कर्ष, ठीक है। तो इस पर हम लोग एक एक करके जो है विस्तार से हम लोग चर्चा करते हैं। पहले हम लोग देखेंगे प्रस्तावना पर। प्रस्तावना इंट्रोडक्शन में देखते हैं, हमारे देश में विभिन्न प्रकार के व्यक्ति पाए जाते हैं, कुछ विशिष्ट, कुछ सामान्य तथा कुछ प्रतिभाशाली पाए जाते हैं। समाज विशिष्ट बच्चों को एक अभिशाप के रूप में देखता है, क्योंकि ऐसे बच्चे ईश्वर की नाराज़गी के रूप में देखते हैं। हम लोग को जो है बहुत ऐसे बच्चे होते हैं जो प्रतिभाशाली भी होते हैं और कुछ जो है क्या होते हैं, विशिष्ट भी होते हैं। तो इन बच्चों को जो है, विशिष्ट बच्चों को एक क्या होता है, समाज जो एक अभिशाप के रूप में देखता है, क्योंकि ऐसे बच्चे ईश्वर की नाराज़गी के रूप में देखते हैं। गरीब परिवार इनको पर, इनको परिवार तथा समाज के लिए बोझ के समान देखते हैं। कई परिवार इनके जन्म लेते ही मरने की कामना करते हैं, यानी कि विशिष्ट बालकों को जो बालक मानसिक मंदित होते हैं, जिसको दिमाग कम रहता है, तो उन्हें बालकों को जो है मरने की भी क्या करते हैं, उनका परिवार कामना करते हैं, क्योंकि ये बच्चे सामान्य बच्चों से क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। तो उसी प्रकार मानसिक मंदबुद्धि बालक की बौद्धिक क्षमता सामान्य बालकों से क्या होती है, अतः ऐसे बालकों को मानसिक मंदित बालक या मानसिक न्यूनता से ग्रस्त बालक या मानसिक विकलांग आदि नामों से जाना जाता है। तो हम लोग प्रस्तावना में देखें, अब हम लोग देखते हैं मानसिक मंदिता का अर्थ। मानसिक मंदिता का क्या अर्थ है? मानसिक मंदिता से तात्पर्य है मानसिक मंदिता वाले बालक की बुद्धि लब्धि आईक्यू साधारण बालकों की बुद्धि लब्धि से कम हो कम होती है, उसे ही मानसिक मंदित कहते हैं। ये अपने आयु वर्ग के समकक्ष बच्चों से शैक्षिक एवं मानसिक दृष्टि से क्या होते हैं, पिछड़े हुए होते हैं, ठीक है। तो वैसे बालक जो इसका बुद्धि लब्धि जो है सामान्य बालकों से क्या होती है, कम होती है, है ना, जिसका आईक्यू लेवल है ना, इंटेलिजेंस क्यूसेंट जो है तो वो कम होता है। तो ऐसे बालकों को हम लोग कौन बालक बोलते हैं, मानसिक मंदित बालक कहा जाता है। तो मानसिक मंदित बालक हम लोग अर्थ देख लिए। तथा इनमें सामान्य बालकों की अपेक्षा विचार विचारशीलता की क्षमता कम पाई जाती है। अतः यह कह सकते हैं कि ऐसे बालक बौद्धिक दृष्टि से प्रतिभाशाली बालकों के ठीक विपरीत होते हैं। ऐसे बालक जो है प्रतिभाशाली के ठीक क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। तो हम लोग समझ गए मानसिक मंदित बालक वैसे बालकों को कहते हैं जो सामान्य बालकों से बुद्धि लब्धि क्या होती है उसके कम होती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मानसिक मंदित बालक कहते हैं। अब इसके परिभाषा में आते हैं। मानसिक मंदितता के संबंध में अमेरिकन एसोसिएशन ने मांदिता शब्द की परिभाषा शिक्षा तथा शिक्षण के व्यवहारिक कार्य के रूप में इस प्रकार दी है।
पहला है जेडी पेज के अनुसार। पहले कौन है? जेडी पेज के अनुसार। जेडी पेज क्या बोले थे? मंदन व्यक्ति के जन्म के समय में पाए जाने वाले सामान्य से कम मानसिक विकास की ऐसी अवस्था है जो उसमें बुद्धि संबंधी कमी तथा सामाजिक अक्षमता के लिए उत्तरदायी होती है। मतलब मंद, मंदन व्यक्ति के जन्म के समय ही पाए जाने वाले सामान्य से कम मानसिक विकास में ऐसी अवस्था है जो बुद्धि सब संबंधी कमी तथा सामाजिक अक्षमता के उत्तरदायी होता है। ठीक है, ये बात कौन बोला था? जे डी पेज के अनुसार। दूसरा है करो एंड करो के अनुसार जिन बालकों की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम होती है उन्हें मानसिक मंदित बालक कहते हैं। जिन बालकों की बुद्धि लब्धि क्या होती है? सत्तर से कम होती है, उन बालकों को हम लोग क्या बोलते हैं सर? उन बालकों को हम लोग मानसिक मंदित बालक कहते हैं। तीसरा में है British deficien British mental deficiency act के अनुसार मानसिक मंदन 18 वर्ष से पहले आंतरिक कारणों की वजह से अथवा बीमारी या चोट के कारण पैदा हुई एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति के मस्तिष्क का विकास या तो रुक जाता है या उसमें पूर्णता नहीं आ पाती है। तो ये बात कौन बोला था? ब्रिटिश मेंटल डिफिशियंसी एक्ट के अनुसार। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि मानसिक मंदित बालकों की पहचान कैसे की जाती है। Identification of mentally retarded children. मानसिक मांदित बालकों को शिक्षा देने तथा गंभीर मानसिक मंदित रोकथाम के लिए इन बालकों की पहचान करनी चाहिए जो अग्रविधियों का प्रयोग किया जाता है। मानसिक मंदित बालकों की हम लोग पहचान कैसे कर सकते हैं? पहला माता पिता द्वारा पहचान, अध्यापक द्वारा पहचान और तीसरा बुद्धि परीक्षणों द्वारा पहचान। पहले माता पिता उनका पहचान करेंगे, फिर अध्यापक करेंगे, शिक्षक करेंगे, फिर कौन करेंगे? बुद्धि परीक्षणों द्वारा पहचान करेंगे। पहला हो जाएगा माता पिता द्वारा पहचान। माता पिता द्वारा मानसिक मंदिता बालों की पहले पहचान की जाती है क्योंकि बालक स्कूल जाने से पहले माता पिता के साथ अधिक रहता है। अतः माता पिता ध्यान दें कि बालक बुद्धिलब्धि तो नहीं है, यानी कि यह कह सकते हैं कि जब बच्चा जन्म लेता है तो ज़्यादातर समय जो है पहले किसके साथ गुजारता है? माता पिता के साथ। फिर माता पिता अगर अगर ये समझ ले कि जो है बालक मंदबुद्धि तो नहीं है एवं उसी के आधार पर शिक्षा का प्रबंध करना चाहिए। यदि किसी प्रकार का मंदबुद्धि होने का संदेह हो तो माता पिता को जो है अगर यदि बच्चे पर किसी प्रकार का मंदबुद्धि होने का संदेह होता है तो उनको उसी के आधार पर क्या देना चाहिए? शिक्षा देना चाहिए। तो डॉक्टर को दिखाना चाहिए। हम माता पिता को अगर किसी तरह का मानसिक मंदित बालक होने का संदेह होता है तो डॉक्टर को क्या करना चाहिए? दिखाना चाहिए। दूसरा पहचान है अध्यापक द्वारा पहचान। पहला हम लोग सोच लिए माता पिता द्वारा मानसिक मंदित बालकों का पहचान, दूसरा है अध्यापक द्वारा पहचान। घर के बाद बच्चा विद्यालय जाता है। जब माता पिता का के बाद जो है विद्यालय बच्चा जो है फिर कहाँ जाता है? घर के बाद विद्यालय जाता है, जहाँ शिक्षक सबसे अच्छा निरीक्षक होता है, जहाँ शिक्षक बालक की स्थिति व्यवहारों से उनकी पहचान करते हैं। यदि बालकों के जो है कई ऐसे व्यवहार हैं जिससे जिससे जो है बालकों की पहचान की जा सकती है कि वो बालक जो है कहीं मानसिक मदित तो नहीं है या फिर जो है उनके जो है मस्तिष्क में किसी तरह का जो है दिक्कत तो नहीं है। पहला स्मृति स्तर निम्न होता है। यदि बालक का जो है सोचने समझने की क्षमता कम हो जाता है तो वह बालक क्या हो जाते हैं? मानसिक मदद। चिंतन का अभाव होता है। तीसरा में है कार्य करने के साथ समस्या होती है, भाषा कौशल सीमित होती है, बार बार अभ्यास या दोहराने की प्रवृत्ति होती है, सामूहिक गतिविधियों में भाग नहीं लेते हैं। तो इन सभी कारणों से अध्यापक जो है पहचान सकते हैं कि ये बालक जो है क्या है, मानसिक मंदित बालक हैं। अगला है तीसरा में बुद्धि परीक्षणों द्वारा पहचान। बुद्धि परीक्षणों द्वारा पहचान क्या हो सकता है? तो मंदबुद्धि बालकों की पहचान उनके बुद्धि परीक्षणों से भी किया जाता है। इन बच्चों की आईक्यू कम होती है, यानी कि हम लोग ये कह सकते हैं कि बुद्धि परीक्षण में अगर आईक्यू कम हो गया तो हम लोग कहेंगे कि वो बालक वो बालक क्या है, मानसिक मंदित है। जहाँ इन बच्चों की पहचान निम्न बुद्धि परीक्षणों द्वारा किया जाता है। पहला में स्टेफोर्ड बीने परीक्षण, ये एक परीक्षण है स्टेफोर्ड बीने परीक्षण है ना, जिसमें क्या किया जाता है कि बुद्धि परीक्षण किया जाता है। अगर बुद्धि परीक्षण जो है अगर साठ से कम है तो वो बालक जो है क्या है, मानसिक मंदित है। अगर साठ से ज़्यादा है, एक एक सौ बीस तक है तो वह सामान्य बालक है, एक सौ बीस से ज़्यादा है तो वो क्या है, बहुत तेज बालक है। तो स्टेफोर्ड बीने परीक्षण से हम लोग क्या कर सकते हैं, बालक की मानसिक मंदित बालक की पहचान कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा है वेस्लर बुद्धि परीक्षण। दूसरा क्या है, वेस्लर बुद्धि परीक्षण। तीसरा में है क्रियात्मक परीक्षणों को अलेक्जेंडर बैटरी ने पांच उप परीक्षणों का प्रयोग किया है ना। इसमें पहला है अलेक्जेंडर बैटरी ने जो है पांच उप परीक्षण किए थे। पहला था कोहबेक डिजाइन टेस्ट, है ना, पहला क्या है, कोहबेक डिजाइन टेस्ट। तीसरा में है अलेक्जेंडर पास अलोंग टेस्ट। तीसरा में है फिगर ड्राइंग टेस्ट। चौथा में है न्यूमेरिकल क्विक मेमोरी टेस्ट। पांचवा में है पिक्चर मेकिंग टेस्ट। छठा में है फिर, अच्छा वो तो हो गया अलेक्जेंडर बैटरी का जो हम लोग कितने देखे, पांच को टेस्ट देखे। अब मेन है चौथा में ए जे मलिन द्वारा भारतीय बच्चों के लिए बनाया गया वेक्सलर बुद्धि परीक्षण। फिर है पांचवा में आर पी श्रीवास्तवा एंड किरण सक्सेना द्वारा प्रतिपादित किया गया सामान्य मानसिक योग्यता परीक्षण, ठीक है। उपयुक्त सभी परीक्षणों द्वारा मानसिक मंदित बालकों की पहचान करके उनके उचित शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। तो इस प्रकार हम लोग देखें तीन तरीके से जो है मानसिक मंदित बालकों की पहचान की जा सकती थी। पहला था माता पिता द्वारा, दूसरा था अध्यापक द्वारा, है ना, तीसरा था बुद्धि परीक्षण द्वारा जो हम लोग मानसिक मंदित बालकों की क्या कर सकते हैं, पहचान कर सकते हैं, ठीक है। अब है मानसिक मंदित बालकों के लिए शैक्षिक प्रावधान। मानसिक मंदित बालकों के लिए क्या क्या शिक्षा में जो है क्या प्रावधान दिया गया है, इसके लिए शिक्षा जो है शैक्षिक शिक्षा कैसे प्रोवाइड करा सकते हैं, तो ये देख सकते हैं हम लोग, ठीक है। मानसिक मंदित बच्चों के लिए विभिन्न प्रकार के शैक्षिक प्रावधान किए गए हैं, जैसे नियमित कक्षा कक्ष होना चाहिए, विशेष कक्षाएं होना चाहिए, विशेष विद्यालय, आवासीय विद्यालय तथा चिकित्सा सेवाओं वाले वाले संस्था आदि। इन सभी में जो है क्या करना चाहिए, बाल मानसिक बाधित बालकों को शैक्षिक प्रावधान कराना चाहिए। शैक्षिक प्रावधान का चुनाव करते समय निम्न बातों को ध्यान देना चाहिए। पहला है, पहला में शैक्षिक सुविधा, शैक्षिक सुविधाएं वो व्यवस्था बच्चे की आवश्यकताओं के आधार पर होनी चाहिए। जो, जो भी हम आवश्यकता दे रहे हैं तो वो जो है क्या होना चाहिए, शैक्षिक सुविधाएं जो दे रहे हैं वो बच्चों की आवश्यकताओं के अनुरूप होनी चाहिए। दूसरा में है बच्चों को उचित वातावरण प्रदान करनी चाहिए। दूसरा में क्या होना चाहिए, बच्चे को उचित वातावरण प्रदान करनी चाहिए। तीसरा में मानसिक मांदित बच्चों को स्थानांतरण ऐसा होना चाहिए जिससे वो परिस्थिति में ढल सके। मानसिक मांदित बालकों को ऐसे जगह स्थानांतरित करना चाहिए जहां उनको एक अनुकूलित वातावरण मिल सके, ठीक है। मानसिक मांदित बालकों मानसिक मंदित बच्चों के तीन भाग है ना, इसको हम लोग तीन भाग में बांट सकते हैं। पहला है शिक्षित किए जाने वाले बालक, दूसरा में प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक, तीसरा में प्रशिक्षित ना किए जाने वाले बालक। मतलब मानसिक मंदित बालकों को हम लोग जो कितने भाग में बांटेंगे, तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला है शिक्षित किए जाने वाले बालक, दूसरा में है प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक, तीसरा में है प्रशिक्षित ना किए जाने वाले बालक। पहला में हम लोग देखते हैं शिक्षित किए जाने वाले बालक में क्या आता है, ठीक है। तो शिक्षित किए जाने बालक में देखते हैं कि शिक्षित किए जाने वाले बालक में शिक्षित किए जाने वाले बालक वे आते हैं जिनकी बुद्धिलब्धि 50 से 70 के बीच होती है। शिक्षित किए शिक्षित किए जाने वाले बालक वैसे आते हैं जिसकी बुद्धिलब्धि कितना से कितना होनी चाहिए, 50 से 75 के बीच आनी चाहिए। 50 से 75 के बीच आप लोग याद रखेंगे, 50 से 75 के बीच जो है शिक्षित किए जाने वाले बालक की बुद्धिलब्धि आते हैं। इन बच्चों की देखभाल, शिक्षा व प्रशिक्षण की जिम्मेदारी केवल अध्यापक को ही नहीं, उनके मात बल्कि माता पिता तथा समाज की भी होती है। मतलब बालकों को जो है, मानसिक मंदित बालकों को जो है शिक्षित करना केवल जो है आ, क्या कहता है, अध्यापक की ही जिम्मेदारी नहीं, जो है माता पिता के साथ साथ समाज की भी होनी चाहिए। जिन्हें विशेष शिक्षा द्वारा शिक्षित किया जा सके, जैसे विशेष विद्यालय, विशेष कक्षा, प्रशिक्षित अध्यापक एवं आवासीय विद्यालय, इन सभी के द्वारा जो है शिक्षित किए जाने वाले बालकों को जो है क्या करना चाहिए, मानसिक मंदित बालकों को शिक्षित किया जाए। अब इसमें क्या है, पहला है माता पिता का उत्तरदायित्व। इसमें क्या है, इसमें हम लोग पहले समझेंगे माता पिता का क्या उत्तरदायित्व है, ठीक है। मानसिक मंदिता के शैक्षिक प्रावधानों में माता पिता का महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व होता है। मानसिक मंदिता बालकों को जो है शिक्षित करने में माता पिता का क्या होता है, एक अहम भूमिका होती है। माता पिता को अपना धैर्य नहीं खोना चाहिए, बल्कि उन उनके लिए नियमित देखभाल प्रशिक्षित देना चाहिए। माता पिता यदि अगर बालक अगर मानसिक मंदित है तो उन्हें धैर्य नहीं खोना चाहिए, उन्हें क्या करना चाहिए, एक नियमित देखभाल प्रशिक्षित देना चाहिए तथा डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर से भी क्या लेनी चाहिए, एक सलाह लेनी चाहिए। वहीं किसी विशेषज्ञ को दिखानी चाहिए। माता पिता को चाहिए कि वो कि इन बच्चों के दैनिक कार्यों, सामाजिक कौशल तथा भाषा कौशल को धीरे धीरे सिखाना चाहिए। मतलब माता पिता को चाहिए कि बालकों को जो है एक दैनिक कार्यों में, है ना, दिनचर्या कार्यों में, सामाजिक कौशल में, भाषा के साथ कौशल उसको धीरे धीरे क्या करना चाहिए, सिखाना चाहिए। अब है पूर्व विद्यालय शिक्षा, इसमें आएगा दूसरा में है पूर्व विद्यालय शिक्षा क्या है, ठीक है। पूर्व विद्यालय शिक्षा में माता पिता बुद्धि बुद्धि बाल मंद बुद्धि बालकों की स्कूली शिक्षा निम्न स्तर से शुरू होनी चाहिए। मंद बुद्धि बालकों की जो है स्कूली शिक्षा क्या होनी चाहिए, निम्न निम्न स्तर से शुरू होनी चाहिए, यानी कि निम्न कौशल से शुरू होनी चाहिए, क्योंकि उन बच्चों की बुद्धि जो है क्या होती है, कम होती है। एक वर्ष के बजाय दो या तीन वर्ष प्रदान करनी चाहिए। इन बालकों जो है एक वर्ष के बजाय दो या तीन वर्ष प्रदान करनी चाहिए। कौशल प्रशिक्षण निम्न है। पहला है स्थिर बैठाना एवं शिक्षक की बातों को ध्यान देना। ये सब जो है कार्यों को जो है बालकों को पूर्व विद्यालय शिक्षा में सिखाना चाहिए। निर्देशों का पालन करना, भाषा विकास। दूसरा में आत्मक्रियात्मक कौशल जैसे जूते बांधना, बटन लगाना और कपड़े पहनना, इन सभी कार्यों को जो है बालकों को सिखाना चाहिए। पांचवा में है शारीरिक संतुलन।
बढ़ाना, जैसे पेंसिल पकड़ना। छठा में है इंद्रिय कौशल, सामाजिक कौशल, संप्रेषण कौशल पर जोर देना। इन सभी को जो है पूर्व प्राथमिक विद्यालय द्वारा जो है विद्यालय द्वारा इसमें सिखाना चाहिए, ठीक है। अब है सामान्य विद्यालयों में शिक्षा। सामान्य विद्यालयों में शिक्षा क्या हो सकती है, ठीक है। सामान्य विद्यालयों में सामान्य छात्रों के साथ शिक्षा देने में मंदबुद्धि बालकों की शैक्षिक कौशल, सामाजिक क्षमता का विकास होता है। अगर यदि सामान्य बालकों के साथ मंदबुद्धि बालकों को शिक्षित किया जाए तो उनमें भी क्या हो जाती है, सामाजिक क्षमता उत्पन्न होती है। वहीं पाठ्यक्रम उनकी रुचि के अनुसार चाहिए तथा उन्हें व्यावसायिक प्रशिक्षण, परीक्षण, परिश्रम आदत तथा पारिवारिक जीवन की भी शिक्षा देनी चाहिए। उन बालकों को जो है परिश्रम आदत और पारिवारिक जीवन में भी क्या देनी चाहिए, शिक्षा देनी चाहिए। अध्यापक की भूमिका, रोल ऑफ ए टीचर। अब अध्यापक की क्या भूमिका हो सकती है? मानसिक मदद वाले बालकों के लिए शैक्षिक प्रवधान देने में अध्यापक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि एक प्रशिक्षित बाल अध्यापक ही ऐसे बालकों को शिक्षित कर सकते हैं, है ना। ए, मतलब कि एक प्रशिक्षित अध्यापक ही क्या कर सकते हैं, एक बालकों को शिक्षित कर सकते हैं। अध्यापकों की भूमिका इस प्रकार है। पहला में है अध्यापक मंदबुद्धि बालकों को पढ़ाते समय एक उपयुक्त वातावरण तथा दृश्य सर्व सामग्री का सरल विधि का से सीखना चाहिए। बालकों को जो है जब भी सिखाते हैं तो उसमें क्या करना चाहिए, पहला में अध्यापक मंदबुद्धि बालकों को पढ़ाते समय एक उपयुक्त वातावरण तथा दृश्य सर्व सामग्री एवं सरल विधि से सीखना चाहिए। मतलब बालकों को जब भी सिखाएं तो एक सरल विधि, एक मतलब दृश्य सर्व, मतलब अगर उसको कोई प्रोजेक्ट दिखा रहे हैं तो उसको दोनों जो है दिखाते हुए सुनाना भी है और इस सभी का जो है क्या करना चाहिए, उसको प्रयोग करना चाहिए। दूसरा में है अध्यापक मानसिक ग्रसित बालकों को पाठ्य सहगामी क्रिया जैसे पेंसिल, पेंटिंग, ड्राइंग, खेल, नाटक वो संगीत में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। इन बालकों को जो अध्यापक क्या करना चाहिए, एक नए जो है मतलब प्रोत्साहित करना चाहिए। सहगामी क्रियाओं में जो है उन्हें क्या करना चाहिए, प्रशिक्षित करना चाहिए ताकि बालों इन बालकों में एक मनोबल, एक उत्साह उत्पन्न हो, ठीक है। तीसरा में क्या है, अध्यापकों को अधिगम कराते समय शिक्षण गणितीय कौशल को बार बार दोहराना चाहिए, क्योंकि गणित से जो है क्या होता है, मानसिक मानसिक पर जोर पड़ता है और मानसिक बुद्धि भी क्या होती है, डेवलप होती है, ठीक है। चौथा में है अध्यापक को हमेशा इन बच्चों के निर्देशन, सहायता तथा परामर्श के लिए तैयार रखना चाहिए, है ना। इन बालकों को जो है एक हमेशा क्या करना चाहिए, गाइडेंस और जो है परामर्श देते रहना चाहिए ताकि वो एक अच्छे मुकाम पर पहुँच सके। पांचवा में देखते हैं अध्यापक को छात्रों को उनकी संस्कृति से परिचित कराना चाहिए। बालकों को, ऐसे बालकों को क्या करना चाहिए, उनकी संस्कृति से परिचित कराना चाहिए। छठा में है अध्यापकों को बच्चों के स्वास्थ्य समस्याओं तथा दशाओं को व्यक्तिगत रूप से ज्ञान होना चाहिए। इन बच्चों को जो स्वास्थ्य संबंधी दशाओं का भी व्यक्तिगत रूप से क्या होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। अब दूसरा में हम लोग देखते हैं प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक, ठीक है। अब हम पहला में हम लोग देखिए शिक्षित किए जाने वाले बालक और दूसरा में देखते हैं प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक। प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक में क्या होता है, प्रशिक्षित वैसे बालकों को किए जाते हैं जिसकी बुद्धि लब्धि I Q जो है 50 से 25 के मध्य हो, उसमें देखे थे 50 से 75 के बीच, है ना, शिक्षित किए जाने वाले बालक में। इसमें क्या होगा, 50 से 25 के मध्य होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होगा, बच्चे जो है ज़्यादा मानसिक मदित होते हैं, उसमें क्या था, कम था, ठीक है।
ऐसे बच्चे आगे नहीं पढ़ सकते हैं। ऐसे बच्चों को विशेष साधनों, कक्षाओं तथा शिक्षकों की आवश्यकता होती है। अब इसमें क्या क्या है पॉइंट, प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक पर विशेष ध्यान पहला है इसमें कि दिनचर्या कौशल का विकास करना है, सामाजिक विकास करना है, शारीरिक विकास, भाषा विकास, श्रम आदत कौशल और योग चिकित्सा, इन सभी चीज़ों का जो है प्रशिक्षित के प्रशिक्षण द्वारा जो है इन बालकों का क्या करना, विकास करना है। पहला में है दिनचर्या कौशल का विकास। दिनचर्या प्रशिक्षण योग्य बालकों को पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिसमें बालक दैनिक कार्य कर सके, दैनिक कार्य कर सके, जैसे खाना पीना, कपड़े पहनना, धोना, शौच क्रिया आदि को भी पूर्ति करना चाहिए। मतलब ऐसे बालकों को जो है एक दिनचर्या कार्य सिखाना चाहिए ताकि वो जो है दैनिक कार्य कर सके अपने से। सामाजिक विकास दूसरा में, इनके प्रशिक्षण में सामूहिक क्रियाएं जैसे खेलकूद, नाटक, कहानी कहना आदि को महत्व दिया गया है। इस प्रकार सामूहिक क्रियाओं द्वारा इन बच्चों में सामाजिक तथा आपसी सहयोग की भावना का विकास होता है। इन बालकों में जो है क्या होना चाहिए, इस तरह का जो है आपसी सहयोग करने से सामाजिक विकास उत्पन्न होता है। तीसरा में शारीरिक विकास। प्रशिक्षण द्वारा बच्चों को शारीरिक विकास करना चाहिए, जहां बाल बॉल फेंकना, रस्सी कूदना आदि से होता है। मतलब इन बालकों जो है अगर इन सभी खेल कराएं तो उनमें जो है क्या होता है, शारीरिक विकास उत्पन्न हो जाती है। चौथा में है भाषा विकास, ठीक है। ऐसे बालक बच्चों के भाषा विकास के लिए उन्हें सामूहिक प्रशिक्षण देना चाहिए। घर पर माता पिता एवं अध्यापक भाषा के विकास करते हैं, उन्हें धीरे धीरे बार बार बोलकर सिखाना चाहिए। उन्हें क्या करना चाहिए, धीरे धीरे बोलकर बार बार सिखाना चाहिए। पांचवा में है श्रम आदत का, श्रम आदत कौशल। बच, इन बच्चों में श्रम का विकास करना चाहिए, मतलब उनमें क्या होना चाहिए, मेहनती का विकास करना चाहिए जिससे उन्हें आर्थिक स्वतंत्र प्राप्त हो। इन बच्चों के छोटे छोटे कार्य जैसे कुर्सी बनाना, टोकरी बनाना, बुक जिल्द, बागवानी करना तथा खेती के कार्य का प्रशिक्षण देना जिससे वो आत्मनिर्भर बन सके। इन सभी चीज़ों का जो है उन्हें क्या करना चाहिए, एक प्रशिक्षण देना चाहिए ताकि वो जो है एक, एक कौशल सीख सके और एक आत्मनिर्भर बन सके। योग चिकित्सा, मानसिक मंदित बच्चों में योग एवं ध्यान उपयोग, उपयोगी होते हैं जिससे उन्हें शांति प्रदान की जाती है तथा उनका आत्मविश्वास भी बढ़ता है। इन बालकों में अगर योग, योग प्रदान की जाती है तो उनमें क्या होती है, शांति प्रदान होती है और योग की भी चिकित्सा बढ़ जाती है। योग के प्रति है ना उनका जो है शांति प्रदान किया जाता है। तीसरा में प्रशिक्षित ना किए जाने वाले बालक, है ना, इस श्रेणी में गंभीर मंदित बालक आते हैं जिनकी बुद्धि लब्धि 25 से कम होती है। मतलब प्रशिक्षित ना किए जाने वाले बालक वैसे होते हैं जिसकी बुद्धि लब्धि क्या होती है, 25 से कम होती है, क्योंकि इसमें बहुत ही गंभीर रूप से बालक जो होते हैं वो क्या होते हैं, मंदित हो जाते हैं, ठीक है। आप लोग जो है जैसे फिगर से भी यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही गंभीर रूप से ये बालक जो क्या है, एक मानसिक मंदित बालक है, ठीक है। ऐसे बालक अपनी देख रेख स्वयं नहीं कर सकते हैं और ना ही ठीक से बोल सकते हैं और ना ही अपने विचारों को दूसरों को अच्छी तरह समझाने के योग्य होते हैं। ऐसे बच्चों ऐसे बच्चों की बहुत कम तथा ये आजीवन दूसरों के सहारे रहना पड़ता है। इन बालकों को हमेशा जो क्या करना पड़ता है, दूसरे के सहारे रहना पड़ता है। गॉसमैन ने मानसिक मंदित बालकों के बारे में लिखा है, गहन रूप से मंदबुद्धि बालकों के लिए मानसिक अस्पताल व संस्थाएं व सुरक्षित जगह है। मतलब ऐसे बालक को जो है एक मानसिक अस्पताल या संस्थाएं में एक सुरक्षित रूप से रखा जा सकता है, ठीक है। इसमें है पहला पॉइंट है, गंभीर मानसिक मंदित वाले बालक पानी, आग, बिजली आदि के खतरे को नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि उन बालकों की जो है बुद्धि होती नहीं है, तो वो बिजली को भी नहीं समझ सकेंगे कि बिजली के क्या खतरे हो सकते हैं, और वो पानी, आग, इस सबसे जो वो क्या हो जाते हैं, वो जो है उस सब चीज़ों का महत्व को नहीं समझते हैं, है ना, जिससे वो दुर्घटनाग्रस्त हो सकते हैं। इसीलिए ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होती है, ज़्यादा इन्हें क्या करनी होती है, ध्यान देने की आवश्यकता होती है। इन बच्चों को छोटे बच्चों की तरह नहलाया धुलाया या भोजन कराया जाना चाहिए, ठीक है। इन बच्चों को स्कूल के बजाय मानसिक अस्पतालों या संस्थाओं में रखा जाता है। ये बच्चे छोटे कार्यों के लिए भी दूसरों पर निर्भर रहते हैं, तो ये बालक जो होते हैं बहुत ही क्या होते हैं, मानसिक रूप से ग्रसित होते हैं, ठीक है। अतः मानसिक मंदित बालक वाले बच्चों को मानसिक क्षमता कम होने के से उनकी दुर्दशा हो जाती है। इस प्रकार माता पिता एवं अध्यापकों को चाहिए कि उनका पर्याप्त देख रेख एवं ध्यान दे, ठीक है। तो हम लोग देखें कि जो है मानसिक मंदित बालकों को जो है किस तरह से जो है शैक्षिक कराना चाहिए, शिक्षा किस तरह प्रोवाइड प्रोवाइड करना चाहिए। अब हम लोग देखते हैं मानसिक मंदित बालकों का वर्गीकरण। मानसिक मंदित बालकों को जो है कितने का कैसे कैसे हम लोग इसको वर्गीकरण कर सकते हैं। तो मानसिक मंदिता का वर्गीकरण तीन प्रकार से किया जा सकता है। पहला है चिकित्सीय वर्गीकरण, दूसरा है मनोवैज्ञानिक वर्गीकरण और तीसरा है शैक्षणिक वर्गीकरण। तो हम लोग इस पर एक एक करके चर्चा करते हैं। पहला है चिकित्सीय वर्गीकरण। चिकित्सीय वर्गीकरण में हम लोग देखते हैं कि यह मानसिक बाधित बालकों में उत्पन्न होने वाले कारणों पर आधारित होते हैं, जो निम्न कारण है। ये जो है मानसिक मंदित बालक जो होते हैं वो कई कारणों से उत्पन्न हो सकते हैं। पहला है संक्रमण तथा उत्तेजन, मतलब कई संक्रमण या किसी प्रकार का जो है उत्तेजन के कारण भी जो है बालक क्या होते हैं, मानसिक मंदित हो सकते हैं। पोषण की कमी से, ट्रोमा है ना, सदमा, भयंकर दिमा, दिमागी बीमारी, क्रोमोसोम जन्म जन्म से पहले के अभाव, क्रोमोसोम की असामान्यता, भ्रूण भ्रूणावस्था या गर्भावस्था संबंधी विकार, मनोवैज्ञानिक विकार, वातावरण का प्रभाव, इन सभी कारणों से जो है बालक क्या हो सकते हैं, चिकित्सीय वर्गीकरण के आधार पर इन सभी बालक जो है मानसिक मंदित हो सकते हैं, ठीक है। और दूसरा में मनोवैज्ञानिक वर्गीकरण। मनोवैज्ञानिक वर्गीकरण ने कैसे बांट दिया इनको, तो मनोवैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने आईक्यू के आधार पर मानसिक मंदित बालकों को बांटा है। ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में भी पूछा जाता है। सामान्य मंदित बालक की आईक्यू कितनी होती है, पचास से सत्तर के बीच। सामान्य बालक की आईक्यू पचास से सत्तर के बीच। मध्य वर्गीय मंदिता की कितना हो जाएगा, पैंतीस से फोर्टी नाइन, मतलब थर्टी फाइव से फोर्टी नाइन के बीच होगा, ठीक है। गंभीर मंदित के लिए हो जाएगा ट्वेंटी से थर्टी फोर के बीच, और अति गंभीर बाधित बालकों के लिए ट्वेंटी से क्या होगा, नीचे होगा। तो सब सबसे कम जो होता है वो बीस से कम होगा, तो वो जो है बहुत ही क्या होगा, अति गंभीर बालक होंगे, ठीक है, अति गंभीर रूप से मंदित बालक होंगे, ठीक। और सामान्य बालक के कितना हो जाएगा, पचास से सत्तर, इसको आप लोग याद भी रख सकते हैं, ठीक। तीसरा में है शैक्षिक वर्गीकरण। मानसिक मंदित वाले बालक का शैक्षणिक आधार पर वर्गीकरण किया जाता है। इसको जो हम लोग किसके शैक्षणिक आधार पर वर्गीकरण कर सकते हैं। इस शिक्षित के आधार, शिक्षित किए जाने वाले बालक जिसकी बुद्धि लब्धि कितनी होनी चाहिए, पचास से पचहत्तर के बीच, हम लोग देख भी दिए। प्रशिक्षित किए जाने वाले बालक जिसकी बुद्धि लब्धि पच्चीस से पचास के बीच, और प्रशिक्षित ना किए जाने वाले बालक जिसकी बुद्धि लब्धि पच्चीस से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो इस प्रकार हम लोग बालकों को जो है शिक्षा के आधार पर तीन भागों में बांट दिए। इस प्रकार मानसिक मंदिता वाले बालकों को विभिन्न भागों में बांटा गया, ठीक है। अब मानसिक मंदिता क्या उत्पन्न होने का क्या कारण हो सकता है, तो हम इसका कारण देख सकते हैं कि मानसिक मंदिता किन किन कारणों से उत्पन्न होता है, है ना। मानसिक मंदित व्यक्ति की अभी व्यक्तिगत समस्या है कि इस प्रकार मानसिक मंदित मंदित संबंधी कारणों को तीन भागों में बांटा गया। पहला है जन्म से पूर्व कारण, है ना। पहला क्या होता है, जन्म से पूर्व कारण, इसको बोलते हैं प्रीनेटल कॉजेज। जन्म के समय के कारण, जन्म के समय भी हो सकता है पेरीनेटल कॉजेज, और जन्म के बाद कारण पोस्टनेटल कारण, है ना। तीन तरह से जो है बालक क्या हो सकते हैं, मानसिक मंदित उत्पन्न हो सकते हैं। पहला हो जाएगा जन्म से पहले, जन्म के समय और जन्म के बाद। तो इसमें पहला हो जाएगा जन्म से पूर्व के कारण में हो जाएगा अनुवांशिकी वो दोषपूर्ण गुणसूत्र, है ना। अगर जन्म से पूर्व अगर किसी प्रकार का जो है माता पिता, मानव शरीर में तेईस जोड़े क्रोमोजोम होते हैं, प्रत्येक व्यक्ति अपने माता पिता के आधे गुणसूत्र को ग्रहण करता है। जो बच्चा होता है वो माता पिता के क्या होते हैं, आधे गुणसूत्र को ग्रहण करता है। यहाँ माता पिता के दोषपूर्ण गुणसूत्रों के उत्पन्न हो सकते हैं, है ना। अगर माता पिता में किसी तरह के गुणसूत्र में कमी है, दोष है, तो उनके बच्चे में भी क्या हो सकते हैं, दोषपूर्ण जो हो सकते हैं, और वो भी मानसिक मंदित हो सकता है। तो कुछ बीमारियां निम्न है, इसमें भी कुछ बीमारियां निम्न है जो देखते हैं एक एक करके। डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम क्या होता है, इसे मंगोलिज्म के नाम से भी जाना जाता है। डाउन सिंड्रोम को हम लोग इसे मंगोलिज्म के नाम से भी जान सकते हैं, जो जन्म से पूर्व हो सकता होता है। इस बीमारी में गुणसूत्र का एक जोड़ा गर्भधारण के समय अलग हो जाता है, जिसमें इक्कीसवें जोड़े में से एक अतिरिक्त क्रोमोसोम होता है, जिससे इन लोगों में छियालीस के बजाय सैंतालीस क्रोमोसोम होते हैं। ऐसे बालकों में जो क्या होता है, एक क्रोमोसोम ज़्यादा हो जाता है, जो छियालीस के जगह सैंतालीस क्रोमोसोम होते हैं, ठीक है। जिससे ये व्यक्तियों में चेहरा गोल, नाक गोली, नाक छोटी, वो चपटी, आंखें धसी, हाथ छोटे वो मोटे तथा जीभ में एक दरार होती है, जिससे इनका चेहरा मंगोलियन जाति से मिलता जुलता है, ठीक है। इसलिए इसे मंगोलियन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये डाउन सिंड्रोम देखिए हम लोग, है ना। तो इस तरह के जो है बच्चों में जो क्या होती है, मानसिक मंदता उत्पन्न होती है। दूसरा में है टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम क्या होता है कि इसमें यौन क्रोमोजोम में गड़बड़ी होती है, जो मानसिक दुर्बलता केवल बालिकाओं में ही पाई जाती है। ये जो है ज़्यादातर किसमें पाई जाती है? बालिकाओं में पाई जाती है, जिससे बालिकाओं की गर्दन छोटी और झुकी हुई होती है। आँखों में एक्स क्रोमोजोम की की कमी से दुर्बलता होती है, ठीक है। जैसे मेल में देखते हैं, मेल में क्या होता है, एक्स वाई प्लस बाईस क्रोमोजोम, बाईस और एक तेईस क्रोमोजोम हुआ। ये फीमेल में भी बाईस और एक तेईस है ना, एक जोड़ा, तो यहाँ पे हो गया तेईस, तेईस हो गया, ठीक है। तो उसमें एक्स वाई ओ आएगा तो एक्स ओ प्लस चवालीस है ना। तो इस प्रकार जो है यहाँ पे क्या हो सकता है, मानसिक मंदता वाले बालक उत्पन्न हो सकते हैं, ठीक है। तीसरा में है कलाई कलाई क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ठीक है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम क्या है, इस प्रकार की दुर्बलता पुरुषों में ही एक अतिरिक्त क्रोमोसोम एक्स एक्स वाई के कारण दिखाई देती है, जिसमें सैंतालीस क्रोमोसोम हो जाते हैं और पुरुषों में महिलाओं की विशेषता विकसित होती है, है ना। इसमें क्या होता है, पुरुषों में जो है महिलाओं की विशेषता उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। तो X X X Y X X Y, ठीक है। तो इसमें हम लोग देखें कि पुरुषों में जो है महिलाओं की विशेषताएं उस विकसित हो जाती है। गर्भवती महिलाओं की जटिलता के कारण एक्स वाई करवाना है ना, एक्सरे करवाना पड़ता है इसमें, जिससे इन कारणों से शिशु के मानसिक विकास में भी प्रभाव पड़ता है। यदि कोई गर्भवती महिला एक्सरे करवाते हैं तो उनमें भी जो है क्या होती है, जो बच्चा होता है उनके जो है मस्तिष्क में अगर एक्सरे पड़ जाता है तो वो क्या होता है, मानसिक मंदित उत्पन्न हो सकता है। गर्भवती महिलाओं में यदि मधुमेह तथा रक्तचाप जैसी बीमारियां होने से शिशु को भी पोषण नहीं मिल पाता, जिससे मानसिक दोष उत्पन्न हो जाता है। और है गर्भावस्था में थायराइड हार्मोन की कमी या से अधिकता से भी मानसिक मंदित पैदा होती है, ठीक है। और है बच्चे में जन्म के बाद यदि पर्याप्त पोषण ना मिले तो मानसिक मंदता हो सकती है। गर्भवती महिला यदि शराब, सिगरेट व नशीली दवाइयों का सेवन करते करने से बच्चे को मानसिक मंदता को उत्पन्न कर सकते हैं, ठीक है। और कम आयु में गर्भ धारण करने से भ्रूण का पूर्ण विकास नहीं होता, जिससे मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। ये हम लोग सभी कारण देखें, है ना, कि मानसिक मंदता जो है उत्पन्न होने का क्या कारण था। तो हम लोग देखिए जन्म से पूर्व, जन्म से पूर्व में माता पिता यदि किसी प्रकार का जो है नशीले पदार्थ या फिर जो है किसी तरह की बीमारी से ग्रसित है तो उनके जो है बच्चे के भी जो है मानसिक मंदता उत्पन्न होने की संभावना उत्पन्न होती है, ठीक है। हम लोग देखते हैं दूसरा में जन्म के समय कारण, ठीक है। जन्म के समय में क्या क्या कारण हो सकते हैं जिससे बालक जो है मानसिक मंदता पैदा होते होंगे। जन्म के समय पूर्व बच्चे को पैदा होना भी मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकता है। यदि समय से पहले बच्चे अगर जन्म ले लेते हैं तो उससे भी जो है मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकता है। जन्म के समय शिशु का वजन कम हो जाने से मानसिक विकास कम हो जाता है, ठीक है। तीसरा में हम लोग देखते हैं जन्म के समय ऑक्सीजन की कमी भी बच्चे को मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। यदि जन्म के समय बच्चे में जो है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तब भी जो है बच्चे मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाते हैं। प्रसव होने के समय बढ़ती असावधानियों से बालक में मस्तिष्क के आघात पहुँचना जो मानसिक मंदता के कारण होता है। अगर बच्चे जब प्रसव लेते हैं तो उन समय भी अगर मस्तिष्क में किसी प्रकार का जो है आघात लगने से क्या हो जाती है, मतलब तो वह भी मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। ऑपरेशन करते समय कई बार औजारों से शिशु के सिर पर चोट या से घाव बन जाता है तो मानसिक मंदता होती है। अगर किसी समय अगर ये जो है डॉक्टर अगर ऑपरेशन करते हैं तो उस समय अगर औजार से जो अगर शिशु का सिर पे चोट लग जाता है तो उससे भी क्या हो सकती है, बालक में जो है घाव उत्पन्न हो सकती है, जिससे मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। छठा में है एनेस्थीसिया एवं दर्द निवारकों का प्रयोग करने से मानसिक मंदता हो सकती है। अगर जो है अगर गर्भवती महिलाएं ज़्यादा जो है दर्द दर्द निवारक दवाइयों का प्रयोग करते हैं तो उससे भी क्या हो सकती है, बच्चों पर जो मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। तो हम लोग देखिए जन्म के समय मानसिक मंदता उत्पन्न होने के कारण। अगला है जन्म के बाद के कारण। जन्म के जो है बाद कैसे किन किन कारणों से बच्चे मानसिक मंदता उत्पन्न होते हैं। पहला है बच्चे प्रायः शीशा युक्त कोई भी पदार्थों का चाट लेने के कारण पेंसिल या सिक्का खा जाते हैं। बच्चे जब छोटे होते हैं तो उनको बुद्धि नहीं होती है तो वो जो है क्या करते हैं, एक शीशे युक्त पदार्थ या लेड का चीज़ है ना, और या फिर जो है पेंसिल या फिर सिक्के को वो क्या करते हैं, चाटते रहते हैं, जिससे मानसिक मंदता उत्पन्न होने का कारण हो सकता है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे तो बच्चे को जो है इन सभी पदार्थों से क्या रखना है, दूर रखना है, ताकि वो जो है मानसिक मंदित उत्पन्न ना कर सके। तीसरा में किसी दुर्घटना से मानसिक आघात पहुंचने से मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। किसी तरह का दुर्घटना होने से मानसिक आघात जो है पहुंच सकता है। चौथा में जन्म के बाद बच्चे को संतुलित आहार ना मिलने के कारण भी मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। अगर बहुत से बच्चे होते हैं जो गरीब बच्चे होते हैं, उनको लगातार को संतुलित भोजन नहीं मिलता है, है ना, अगर आहार नहीं मिलता तो उससे भी जो मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। शरीर शरीर में अधिक मात्रा में प्रोटीन जमा हो जाने से मानसिक दुर्बलता पैदा हो जाती है। यदि बाल्यकाल में कोई बीमारियाँ जैसे जर्मन खसरा, एपिथ एपिलेप्सी, मिर्गी आदि से मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। इन सभी बीमारियों से भी जो मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। यदि बालक मानसिक चिंता, तनाव और संघर्ष का शिकार होने से मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। इन सभी से भी मानसिक मंदता उत्पन्न हो जाती है। इस प्रकार हम लोग देखें कि मानसिक मंदता कई कारणों से उत्पन्न होता है। हम लोग देखें मानसिक मंदता उत्पन्न होने का जो है कई कारण हुआ, जैसे देखिए जन्म से पहले कारण, जन्म के समय और जन्म के बाद के कारण। ठीक है, तो आप लोग याद कर लीजिएगा, ये एग्जाम में बहुत पूछता है मानसिक मंदता उत्पन्न होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो तीन कारण हम लोग पढ़े। अब है मानसिक मंदित बालकों की क्या समस्याएं हो सकती है, इनमें जो है क्या क्या समस्या हो सकती है। तो पहला समस्या है समायोजन की समस्या। समायोजन करने में इसको क्या होती है, दिक्कतें आती है। संवेगात्मक समस्या, इनमें संवेग में जो है नियंत्रण या संवेग में जो है समस्या उत्पन्न होती है। शारीरिक व मानसिक विकास की समस्याएं, है ना, शारीरिक व मानसिक विकास में भी क्या होती है, समस्या होती है। तो हम लोग देखें कि मानसिक मंदित बालकों की क्या क्या समस्या होती है। पहला हो सकती है समायोजन की समस्या, संवेगात्मक समस्या, शारीरिक व मानसिक विकास की समस्या है। अब समायोजन की समस्या, परिवार में समायोजन, विद्यालय में समायोजन और समाज में समायोजन, तो तीन तरह से जो उसको समायोजन करने में क्या हो सकती है, दिक्कतें आ सकती है। ठीक है, तो हम एक एक करके सबके बारे में चर्चा करते हैं। समायोजन की समस्या पहला है प्रॉब्लम्स ऑफ एडजस्टमेंट। मानसिक मंदित बालकों को परिवार, विद्यालय तथा समाज में अनेक प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, जिसका वर्णन इस प्रकार है। पहला है परिवार में संयोजन। तो वो जो है बालक परिवार में समायोजन कैसे करते हैं। मानसिक मंदित वाले बच्चों को माता पिता को विश्वास दिलाना पड़ता है कि उनका बच्चा मंदबुद्धि है। यदि मानसिक मंदित बच्चों को यदि माता पिता को विश्वास दिलाना होता है कि वो बच्चा क्या है, मंदबुद्धि, यदि ऐसा ना किया जाए तो माता पिता इन बच्चों से अपेक्षा रखनी चाहिए कि इन कि उन अपेक्षाओं में निराशा हाथ लगती है। मतलब यदि माता पिता को पता चल जाए कि उनके बच्चे जो मंदबुद्धि है तो उन बच्चों से क्या करनी चाहिए, निरा मतलब अपेक्षा नहीं रखनी चाहिए, तो माता पिता इन बच्चों से द्वैत उत्पन्न हो जाता है, जिससे बच्चे स्वयं को परिवार में कोसते हैं। मतलब अगर माता पिता को मतलब उन बच्चों से निराशा लग जाती है कि ये बच्चे कुछ नहीं कर सकते हैं, तो उन बच उनके माता पिता में क्या होती है, उन बच्चों के प्रति एक द्वंद्व भाव उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बच्चे उस परिवार में समायोजन करने में क्या हो जाती है, ये अपने आप को कोसते रहते हैं, ठीक है। दूसरा में है विद्यालय में समायोजन। विद्यालय में समायोजन क्या है, परिवार में समायोजन हम लोग समझ गए अच्छे से। मतलब ये हुआ कि अगर माता पिता को पता चल जाए कि बच्चे अगर मानसिक मंदित है, कम बुद्धि के हैं, तो उनसे वो उपेक्षा करना छोड़ देते हैं कि ये दुनिया में कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो उन परिवारों में वो बच्चे जो है, बच्चे अपने आप को क्या करते रहते हैं, कोसते रहते हैं। दूसरा में विद्यालय में समायोजन। विद्यालय में समायोजन क्या हो सकता है, एडजस्टमेंट इन स्कूल। पहला इसमें है मंदबुद्धि वाले बालकों को सामान्य बालकों की तरह नहीं पढ़ाया जा सकता है। इन बालकों को जो है सामान्य बालकों की तरह नहीं पढ़ाया जाता क्योंकि वो सीखने में असमर्थ हो जाते हैं एवं उन्हें गतिविधियों में भाग लेने के लिए कोई प्रोत्साहित नहीं करता है, जिससे ये बच्चा हीन भावना से ग्रसित होते हैं। यदि इन बच्चों को सामान्य बालकों के साथ पढ़ाया नहीं जाता है तो ये बालक क्या होते हैं, एक उन बालकों में हीन भावना उत्पन्न हो जाती है क्योंकि उनके पढ़ाई लिखाई में के प्रति रुचि बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो ये भी जो है बालकों में क्या हो जाती है, समायोजन विद्यालय में करने में दिक्कतें हो सकती है क्योंकि उन बालकों को सामान्य विद्यालय के साथ नहीं पढ़ाया जाता है, सामान्य बालकों के साथ नहीं पढ़ाया जाता है, जिससे वो बालक क्या करते हैं, अपने आप को एक घर से समझते हैं और अपने आप में एक हीन भावना उत्पन्न कर जाती है। तीसरा में समाज समाज में समायोजन। मानसिक मदद वाले बालक को एक तो मानसिक दोष से ग्रसित होते हैं, वहीं दूसरी ओर समाज के बच्चे उनके साथ खेलना पसंद नहीं करते हैं। ऐसा देखा जाता है कि समाज में जो है ऐसे बालकों को क्या करते हैं, बच्चे जो है चिढ़ाते रहते हैं और उनको जो है इनके साथ खेलना पसंद नहीं करते हैं तथा बात बात में चिढ़ाते हैं, जिससे इन बालकों में हीन भावना उत्पन्न होती है, जिससे सामाजिक विकास नहीं हो पाता है। तो यहाँ पे भी जो है ऐसे बालक, मानसिक मदद बालक जो जो होते हैं वो क्या होते हैं, समाज में जो है उनको जो है एक क्या कहा जाता है, एक दुष्परिणाम के रूप में देखा जाता है। ऐसे बालकों में एक हीन भावना उत्पन्न होती है क्योंकि ऐसे बालक जो है सामूहिक बालकों के साथ खेलने में इनको दिक्कतें आ जाती है। तो हम लोग देखें कि समाज में जो है परिवार में कैसे वो समायोजन करने में उसको दिक्कतें आ रही थी, विद्यालय में कैसे दिक्कत आ रही थी और समाज में, ठीक है। अब दूसरा में हम लोग देखते हैं संवेगात्मक समस्याएं बालकों में कैसे उत्पन्न होती है। मानसिक मंदित वाले बालकों को परिवार, विद्यालय तथा समाज में उचित वातावरण न मिलने से संवेगात्मक रूप से परिपक्व नहीं होने पाते हैं, जिससे ना ही वो संवेगों को नियंत्रण कर पाते हैं। ऐसे बालक जो है अपने आप को संवेगों में नियंत्रण नहीं कर पाते क्योंकि ना ही उन्हें परिवार, विद्यालय और समाज में किसी प्रकार का एक उचित वातावरण नहीं मिल पाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे जो है संवेगात्मक समस्याएं उत्पन्न हो जाती है। तीसरा में है शारीरिक व मानसिक विकास की समस्याएं। इन बालकों में देखते हैं कि मानसिक मंदता वाले बालकों का शारीरिक व मानसिक विकास सामान्य बालकों की तरह नहीं हो पाता है, जिससे उन्हें समायोजन करने में कठिनाई होती है एवं बुद्धि विकास भी कम होता है। अगर शारीरिक मानसिक विकास अगर बालकों में नहीं होता है तो उन बालकों में जो है बुद्धि विकास क्या होती है, कम हो जाती है। तो ये हम लोग देखे मानसिक मंदता बालकों की जो है क्या क्या समस्याएँ देखे थे, ठीक है। अब है मानसिक मंदता बालकों की क्या की रोकथाम के उपाय। इस बालकों को जो है हम लोग कैसे रोक सकते हैं, इन बालकों को जो मानसिक मंदता होने से कैसे रोक सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है जल्दी पहचानना तथा खोजना। मानसिक मंदित कम करने के उपाय सबसे पहले उनकी पहचान तथा खोज होता है। नए जन्म में बच्चे को मंदता की पहचान कर रोकथाम के उपाय किए जाते हैं। यदि बालक जब छोटे रहते हैं, बच्चे होते हैं, शिशु होते हैं, यदि उन बालकों को अगर जल्दी पहचाना जाए कि ये बच्चे जो है मानसिक मंदित हैं, तो इन बालकों को जो है क्या करना चाहिए, तुरंत जो है चिकित्सा से चिकित्सा को दिखाना चाहिए, चिकित्सक को दिखाना चाहिए। तो वहाँ पर जो है हम लोग इनको मानसिक मंदता होने से रोक सकते हैं, ठीक है। दूसरा में है जननिकी निर्देशन। मानसिक मंदता को कम करने के लिए गर्भवती महिलाओं को जननिकी निर्देशन देना चाहिए ताकि वो जो है एक अच्छे रख रखाव कर सके, अपना ध्यान रख सके और बच्चे का भी जो है ध्यान रख सके। तीसरा में जर्मन खसरा तथा टे, टेटनस जैसी भयंकर बीमारियों के प्रति टीके लगवाना चाहिए। इन बालकों को जो लगातार क्या करना चाहिए, जर्मन खसरा तथा टेटनस के सीखे भयंकर जो है टीके बीमारियों के जो है टीके लगवाने से क्या हो सकती है, मानसिक मंदता रुक सकती है। शीशे से संबंधित बनने वाले फर्नीचर तथा खिलौनों को रोकथाम करनी चाहिए। मतलब जो भी शीशे की वस्तु हैं या फर्नीचर की वस्तु हैं, खिलौने हैं, इनसे जो उनको क्या करना चाहिए, दूर रखना चाहिए, ताकि जो है इन बच्चों को जो है इससे इससे जो है वो क्या कर सकते हैं, मानसिक मंदता उत्पन्न हो सकती है। पांचवा में रक्त उच्च रक्तचाप वाली महिलाओं पर विशेष ध्यान देना चाहिए। जिस महिलाओं की जो है ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो उन पर जो है एक विशेष प्रकार की क्या करनी चाहिए, ध्यान देनी चाहिए। गर्भवती महिलाओं को शुरुआती महीने में एक्सरे से दूर रहना चाहिए। यदि महिलाएं जो है गर्भवती महिलाएं क्या करनी चाहिए, शुरुआती दौर में अपने एक्सरे से क्या करनी चाहिए, दूर दूर रहना चाहिए, जिससे मानसिक मंदता बालकों में उत्पन्न ना हो। सातवां में है अगला है गर्भवती महिलाओं को किसी प्रकार का नशीले पदार्थों का प्रयोग नहीं रखना चाहिए, है ना। महिलाओं को जो क्या करना चाहिए, गर्भवती महिलाओं को किसी प्रकार का नशीले पदार्थ नहीं करना चाहिए। आठवां में है यदि बच्चों में किसी प्रकार की मानसिक असमता दिखाई दे तो उसे विशेषज्ञ को दिखाना चाहिए। तो यहाँ हम लोग देखिए कि मानसिक मंदता बालकों को जो है किन किन कारणों से रोकथाम कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे पॉइंट थे जिससे मानसिक मंदित बालकों को जो हम लोग रोक सकते हैं और वो एक अच्छे बालक बन सकते हैं। निष्कर्ष में हम लोग देखते हैं अतः उपयुक्त बातों को नज़र रखते हुए हम कह सकते हैं कि मानसिक मंदता वाले बालकों को परिवार, अध्यापक तथा समाज जहाँ तक हो सके सहयोग करना चाहिए। सही बात है कि इन बालकों को जो क्या करना चाहिए, एक परिवार, अध्यापक और समाज के के मदद से उन्हें क्या करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए। उन्हें एक अभिशाप के रूप में भेदभाव ना करें, उन्हें भी जीने का उतना ही हक है जितना एक सामान्य बालक को। उनमें हीन भावना उत्पन्न ना करें और उन कारण के कारणों का पता लगाकर एक उचित उपचार करें। अतः बिना भेदभाव के मानसिक मंदता वाले बालकों को आत्मनिर्भर के साथ साथ एक अच्छे जीवन निर्वाह करने की कोशिश करनी चाहिए। तो हम लोग देखें कि मानसिक मंदता बालकों को जो है एक अच्छे क्या करना चाहिए, बिना भेदभाव कर के जो है उसका सहयोग करना चाहिए। माता पिता, परिवार, अध्यापक जो है उनको क्या करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए, क्योंकि ऐसे बालक जो है एक भाव जो है एक क्या होते हैं, अपने आप को कोसते रहते हैं। तो इन बालकों को जो है एक विशेष प्रकार की ध्यान देख रेख करना चाहिए, उनमें भेदभाव नहीं करना चाहिए। उन्हें भी उतना ही हक है जीने का जितना एक सामान्य बालकों को जीने का हक है। उन्हें आत्मनिर्भर बनाए, उन्हें दैनिक कार्यों पर विशेष ध्यान ध्यान देना चाहिए, उनके जो है मानसिक मंदता पर लगातार उपचार करते रहना चाहिए। तो इन सभी तमाम बातों को जो हम लोग ध्यान देते हुए मानसिक मंदिता बालकों पर आज विस्तार से हम लोग क्या किए, चर्चा किए। तो हम लोग फिर नेक्स्ट टॉपिक फिर अगले दिन हम लोग चर्चा करेंगे नए टॉपिक के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।